हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है trending Fact यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का यह वीडियो काफ़ी मज़ेदार और काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे गांव के बारे में बताने जा रहे हैं जहां फलों और सब्जियों की खेती नहीं होती, बल्कि ऐसे खतरनाक चीज़ की खेती होती है कि आप वहां पे जाने के बाद डर जाएंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं पूरा डिटेल से क्या है माजरा। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आप हमारे वीडियो को एक लाइक करेंगे, एक शेयर करेंगे तो हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा और हम आगे भी आपके लिए इसी तरह की नई नई वीडियो सर्च करके लाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। दोस्तों शायद आप लोगों को यह पता ही होगा कि हमारे पड़ोसी देश चीन के बहुत से लोग लाखों की संख्या में जहरीले सांपों की खेती करते हैं। जी हाँ दोस्तों, चीन में एक ऐसा गांव भी है जहां हर साल 30 लाख से भी ज़्यादा जहरीले सांपों को पाला जाता है और इस गांव में जहरीले सांपों को पैदा भी किया जाता है। और हम आपको बता दूं कि इस गांव का नाम जीसी कियाओ है और यह यहां रहने वालों की कमाई का मुख्य स्रोत है। और दोस्तों मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि इस गांव में करीब 1000 लोग रहते हैं। इस गांव में रहने वाला हर एक शख्स एक साल में करीब तीस हजार सांप को पालता है। और मैं आपको बता दूं कि इस गांव में पाले जाने वाले सांपों की प्रजाति में विशाल कोबरा, अजगर और जहरीले वाइपर भी शामिल होते हैं। दरअसल यहाँ रहने वाले लोगों को सांपों से बिल्कुल भी डर नहीं लगता, लेकिन स्थानीय लोगों का यह कहना भी है कि वह लोग बस एक ही सांप से ज्यादा डरते हैं और उस सांप का नाम है फाइव स्टेप snake. अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि इस सांप का नाम फाइव स्टेप snake क्यों रखा गया है। इसके पीछे भी एक मजेदार कहानी है। दरअसल यहाँ के लोगों का मानना है कि इस सांप के डसने के बाद आदमी केवल पांच कदम ही चल पाता है, जिसके बाद उसकी मौत हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इस गांव में रहने वाले लोग सांपों को क्यों पालते हैं, तो मैं आपको बता दूं, यह लोग उसकी मांस और अन्य शरीरों को बाजार में बेचकर पैसा कमाते हैं। और दोस्तों आप में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो जानते होंगे कि सांप की मीट चाइना के लोग बहुत ही चाव से खाते हैं। साथ ही चीन में सांपों के शरीर के अंगों का उपयोग करके दवाई बनाई जाती है। अब मैं आपको बता देता हूं आखिर कब और क्यों यहाँ के लोग सांपों का व्यापार करने लगे। और हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस गांव में और भी कई चीजों की खेती होती है, जैसे चाय, जूट, कपास। लेकिन मौजूदा समय में इस गांव को विश्व भर में snake farming के नाम से जाना जाता है। इन सांपों को फार्म हाउस से बूचड़खाने में ले जाने के बाद सबसे पहले इनके जहर को निकाल दिया जाता है, फिर इनके सिर को काट दिया जाता है। उसके बाद उन सांपों को काट कर उनका मीट अलग कर दिया जाता है। फिर उन सांपों की चमड़ी को धूप में सुखाया जाता है। सांप के मीट का उपयोग खाने और दवा में होता है। और जब इन सांपों का चमड़ा बच जाता है तो उसे बैग बनाकर बाजार में बेच दिया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और आप इन गाँवों के बारे में क्या कहेंगे प्लीज़ यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। और हाँ यार, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आगे भी आपको इसी तरह की कमाल कमाल की वीडियो मिलने वाली है। आपने हमारे वीडियो को यहाँ तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद।